हेलो स्टूरेंट्स वेलकम अगीन टू लर्न विर दीतिवन तो आज से हम स्टार्ट करेंगी ग्लास एवन्त की पॉलिटी चलिए स्टार्ट करते हैं Question number 1 है, समान्ता का अधिकार सम्विधान के किस अनुचेद में है? तो समान्ता का जो अधिकार है, वह सम्विधान के किस अनुचेद में उल लेखित है? तो इसका सही अंसर है, अनुचेद 14 से 18 तक में समान्ता का अधिकार लिखे हुए हैं. सोतंतरता का अधिकार समविधान के किस अनुचेद में है तो इसका सही आंसर है अनुचेद 19 से लेकर 22 यानि अनुचेद 19, 20, 21 और 22 इसमें हमारे सोतंतरता के अधिकार जो है वो उल्लेखित किये गए है नेक्स्ट है कुश्यन नमबर 3 मास मीडिया की क्या उधारन है तो इसका आंसर है मास मीडिया में अक्वार, रेडियो, टेलिविजन और इंटरनेट ये सब ही आ जाते हैं नेक्स्ट कुश्यन 4 सोसल मीडिया क्या है मास मीडिया हमने देखा अक्वार, रेडियो, टेलिविजन, इंटरनेट आते हैं और सोसल मीडिया के अंतरगत ओनलाइन संचार चैनलों का एक मात्यम है जो कि लोगों के लिए नेटवर्ग में सूचनाओं, विचारों, तस्वी समाज के सदस्यों का द्रश्टिकों और समाजिक विवस्ताएं होनी चाहिए, तो कैसी होनी चाहिए समाज के सदस्यों का द्रश्टिकों और जो समाजिक विवस्ताएं हैं वह सभी लोगतांत्रिक होनी चाहिए, मानवतावादी होनी चाहिए, और समानतावादी होनी चाहि हैं और हमें पता ही नहीं चलता है क्योंकि ये कुशन जो है वो आपको और कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा किस ग्रंथ में उल्लेकित है कि सुगंदा दिद्दा और कोटा नामक महलाओं ने बहुत समय तक कस्मीर में शाषन संचालित किया तो यह किस ग्रंथ में उल्लेकित तो धर्म, जाती, समुदाय, और लिंग, यह सभी वर्ड जो है को आपको याद होने चाहिए, धर्म, जाती, समुदाय, लिंग, और जन्मस्तल, इनके आधार पर भेदवाव ना होना, यही है समानता का अधिकार, option में एक वर्ड जो हटा दिया जाता है, तब यह आंसर जो है में उलेखित किये गए है, नेक्स्ट है, असप्रस्टता का अधिकार किस अनुछेद में है, तो पहले तो यह पता होना चाहिए, कि असप्रस्टता का अधिकार जो है, वह समानता के अधिकार में आता है, तो हमें मालूम है कि असप्रस्टता का अधिकार जो है, वह समानता की अधिकार की अंतरगत आता है और यह 14 से 18 तक जो अनुचेद हैं उसमें दिये हुए हैं जिसमें अनुचेद 17 जो है वह असप्रस्टता की अधिकार की बात करता है कि किसी से भी जुवा चूत और धर्म के अधार पर कोई भी बेदवाव नहीं किया जाएगा नेक्स्ट है कुशन 9 मूल अधिकारों का हनन होने पर नागरिक को अधिकार है अगर जो भी फंडामेंटल राइट्स है अगर नागरिक के अधिकारों का हनन हो रहा है तो नागरिक क्या कर सकता है तो उसे अधिकार है कि वह हाई कोड में भी जा सकता है और सुप्रीम कोड में भी जाकर जन हितियाचिका जो है वो लगा सकता है ठीक है तो मूल अधिकारों का हनल होने पर नागरी को अधिकार है कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में वो जा सकता है नेक्स्ट है question 10 वार्ती संविधान की प्रस्तावना में धर्म निर्पेक्ष शब्द को बदलकर कौन सा सब्द लिखा गया है तो दिए प्रस्तावना जो है वो उसमें एक एक शब्द जो है वो आपको लर्ण होने चाहिए मैं आपको एक अलग से वीडियो में केवल प्रस्त वो संविधान में उलेकित हो रही थी तो पंत निर्पेक्ष जो है वो एक अच्छा सब्द है तो इसी लिए दर्म निर्पेक्ष को अटा कर पंत निर्पेक्ष शब्द लिख दिया गया नेक्स्ट है सारव भूमिक मतादिकार किसे कहा जाता है तो हम लास्ट क्यास में कर भी चुके हैं कि सारव भूमिक मतादिकार क्या होता है सारव भूमिक यानि सभी को और मतादिकार यानि मत या मत का अधिकार तो जो 18 वर्ष से अधिक के जो सभी वयस्क हैं सभी वयस्क व सामिल होंगे, एक को नहीं लिया जाएगा, सब को सामिल किया जाएगा. Next है, question 12, नीती निर्देशक तत्व क्या है? तो हमने देखा कि मौलिक अधिकार जो है, वो नागरिक को प्राप्त है, ठीक है? नीती निर्देशक तत्व जो हर वो बातेकारी नहीं होते हैं, जरूरी नहीं है, सरकार के लिए निर्देश है, लेकिन जरूरी नहीं है कि वो उनको मानने के लिए बातेकारी है, chapter 1 और 2, complete कर लिया है, next हम chapter 3 करेंगे, और इसी तरीके से हम 7th class, 8th, 9th और 10th, 10th class तक पूरा ही नहीं था, question 1 है, संसद और विधान सभाओं में कितनी प्रतिशतिस्थान महिलाओं के लिए आरक्षित करने की मांग है, तो इसका आंसर होगा, 33% देखिए, वैसे तो 50% आरक्षित करने की मांग है, लेकिन आपकी बुक में 33% दिया हुआ है, next है, question 2, पंचायती राजव और नवी निकायों के जुनाव के लिए, जो महलाओं को आरक्षिन दिया गया है, वो दिया गया है 33% और मांग जो है, वो 50% की है, next है, जनही तियाचिका क्या है, जनही तियाचिका क्या है, नियायले में जनता की भलाई से जुड़े हुए विशय का एक प्रात्मा पत्र ह जब जनता को कोई भी परिशानी होती है, तो वो अपने नियाय के लिए, नियायले में जनही तियाचिका जारी कर सकता है, तो ये एक प्रात्मा पत्र है, बहलाओं की उचसिक्षा के लिए बचत द्वारा धन जुटाने के लिए कौन सी योजना प्रारंब की गई है, तो वो है सुकन्या सम्रति योजना, नेक्स्ट है, कुशन पाइप महला बाल कल्यान के लिए कौन सी योजना चलाई जा रही है, तो महला बाल कल्यान के लिए जो योजना चलाई जा रही है, वो है जननी सुरक्षा योजना, तो आपको याद रखना है कि जहाँ धन जुटाने के लिए यूजना की बात की गई थी उस यूजना करना में सो कन्या सम्रत्ती यूजना लेकिन बहला बाल कल्यान के लिए जो यूजना है वह है जननी सुरक्षा यूजना नेक्स्ट है सती प्रथा के विरुत कानूनी प्रतिवंद किसने लगाया था तो हमने ये हिस्ट्री में भी पढ़ा था लास नाइन्थ में सती प्रथा के विरुत कानूनी प्रतिवंद लगाने वाले राजा रामोहन राय थे जिन्होंने 1829 इसके लिए बहुत अधिक प्रया जाता है तो उन्हों ने 1829 इस्वी में सती प्रथा के विरुद्ध कानूनी प्रतिवंद लगवाया किसने विद्वा विवा के समर्थन में जागरती पैदा की तो सती प्रथा के विरुद्ध राजाराम मुहनराय ने और विद्वा पुनर विवा के लिए जो भी कारे कि वो इस वर्चंद विद्या सागर ने कि उन्हों ने इस समवर्फन में जागती पैदा की विद्वा ओनर विवा की सम्वंद में नेक्सٹ है एड लैंगिक भेद क्या है तो इसका अन्सर है समाज द्वारा बनाया गया बिछ ओने वाला भेद ट wipe लैंगिक भेद क्या है समाज ने यह और प्रेट किया है कि यह स्तै है और एन यह इ स्तो थ्रय यह प्रियुक घरनल है तो यह सभी समाज के द्वारा बनाएगा एक भेद है Next है लिंग भेद क्या है तो देखिये जो प्रकृति ने बनाए है इस्त्री और पुरस में भेद क्योंकि इस्त्रियों का जो बाड़ी स्ट्रक्टर है वो अलग होता है और पुरसों का अलग होता है तो यह है link bait, confuse नहीं होना है, जब हम link bait की बात करते हैं, तो प्रकृती द्वारा बनाया गया है, लेकिंग link bait जो है, वो समाज द्वारा create किये गए है, आपके जो जब आप पैड़ोजी करेंगे, जो आप section video करेंगे, वहाँ पर ये question जो है, वो आपको help करेंगे, तो आपको पर्ड जो है, वो दिहान में रखना है, चलिए, next है, देखिए, उसी की तरी से एक और वर्ड है, लेंगिक समवेदन सीलता, जिसे हम लेंगिक समानता भी कहते हैं, अब ये क्या है, इस्तरी और गुरुस दोनों के प्रती, समान, भाव, अनुभाव करना, ये क्या है, लें समानता, राजिस्थान में जनकरणा 2011 की अनुसार कुल साक्षर्था प्रतिशत है, तो कितनी है, 2011 की जनकरणा की अनुसार, राजिस्थान में कुल साक्षर्था प्रतिशत है, 66.17 प्रतिशत, चीक है, याद रखना है, 66.17 प्रतिशत, next है, question 12, राजिस्थान में जनकरणा 2011 2011 की अनुसार महिला साक्षर्था प्रतिशत कितना है तो महिला साक्षर्था प्रतिशत है 52.10 प्रतिशत बिल्कुल याद रखना है आपको पॉइंट के बाद जो एक 0 प्रतिशत है ये भी याद रखना है ठीक है बिल्कुल आपको ये चीज जो है वो याद रखनी है तो कि ए प्रतिशत गोधा 26.170 प्रतिशत जिसमें महलाओं की साक्षर्त प्रतिशत 52.10 और पॉर्सों की 89.20 ठीक है याद रखना है सबसे कम साक्षरता है तो रादिसikan 유 Won min सबसे कम साक्षरता है तो जाल्वर NO साक्षरताम है शालह Protestant है का ख़ारcha naz답 प्रीयumbe अम कहा सबसे कम क्ष़रता है वी कु मैं जो सबसे कम सा से करहा है तो अभारत का ये पुर्ष का और महलाओं के बीच अणपाद है, वो 2011 की अनुसार क्या है? तो वो है, 1000 पुर्सों के पीछे 943 महलाएं. चीक है? महलाओं की संख्या कम है? यह हजार पुर्सों के उपर ही लगाई जाती है. तो कितना है? 1000 पुर्सों के उपर 943 महलाएं यह भारत की है. और जब हम राजिस् है लेकिन गोजिस्तान में और भी कम है 928 महलाएं प्रति 1000 पुर्सों. सरवुच नियाले की प्रतम महला मुख्य नियाएदिस कौन थी? सरवुच नियाले की जो पहली महला मुख्य नियाएदिस Q artists की उनका नाम था नियायमूर्थी पातिमा बेवी ठीक है? नियायमूर्थ चारट ची ऐसे पूछते हैं कि जो करन्ट जीके है वो आयगा या नहीं आयगा तो इसी तरीके से पुछा जाता है सरगोच ऑनेले के वर्तमान में मुख्य न्याएदियस है सिर्भुष on महिला और बाल कल्याण के लिए कौन सी योजनाएं चलाई जा रही हैं जन्नी सुरक्षा योजना है राजिस्तान का हाई कोड़ कहा है राजिस्तान का उच्छे न्यायले जो है वो जोद्पूर में है लेकिन इसकी जो एक ब्रांच है वो जैपूर में भी है बारत का सुर्वोच न्याले कहां इस्तित है बारत का सुप्रीम कोर्ट दिल्ली में है नेक्स्ट है लोग कल्याण कारी सरकार की कर्तव्य में सम्मिलित है नियूंतम जीवन स्तरकी कारंटी शिक्षा वरोजगार और समाजिक सुरक्षावा कल्याण तो ये क्या है लोग कल्या 2011 की जंगर्णा की हाल उसार तो इसका आंसर है देखिये जो पहले जो टॉप थ्री है याईनि सबसे ज्यादा दसकी ब्रधिद्वर बाढ़ मेर में 32.5 उसके बाद जैसल मेर में 31.8 प्रतिशत और जूधूर की 27.7 प्रतिशत ठीक है तो पहले दो जो है वो तो आपको याद ह प्रतिशत और जैसल मेर की 31.8 प्रतिशत और जोदपूर की 27.7 प्रतिशत नेक्स्ट है राजिस्थान में 2011 की जनवर्णा के अंसा सरवाधिक लिंगानपात वाले जिली कौन से हैं तो सबसे ज्यादा लिंगानपात वाले जिली हैं जिसमें हजार पुर्सों के ऊपर 994 बहिलाएं उसके बाद रासमवत 990 और उसके बाद पाली ठीके पहले दो जो हैं वह आपको यादी रखने हैं सबसे पहले हैं जिसमें सरवाधिक लिंगानपात है और उसके बाद है राजसमवत चप्टर 3 जो है वह कंप्रीट कर लिया है quality का next chapter 4 करेंगे चलिया उस्टार्ट करते हैं. question 1 है संग सुची जिसे हम कींदर सुची हएं और राजसुची और संवर्ती üstुची इसमें कितने विशय शामिल है تो answer है संग उही के पहले 97 विशय थी लेकिन वर्तमान में 100 है तो आपको याद रखना है कि कि अब संग सूची में 100, राज्य सूची में 61 और समवर्थी सूची में 52 विशय शामिल किये गए हैं। देखिए थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूं कि संग सूची में यहां पर जो कानून बनाने का जो अधिकार है वो केंदर को होता है। राज्य सूची में राज्य बनाते हैं और समवर्थी सूची इसमें केंद्र और राज्य जो हैं वो दोनों ही बना सकते हैं। Q2 है, संग सूची के अंतरवत विशय आते हैं, अब हम देखते हैं कि जो केंदर सूची के अंतरवत कौन से विशय संवलित किये गए हैं, फर्स्ट है प्रतिरक्षा, यानि प्रतिरक्षा से संबंधित कानून जो है वो हमारा केंदर बनाता है, विदेसी मामले से संबंधित, बैंकिंग, संचार, रेलवे और मुद्रा, ये सभी जो विशे हैं, वो केंद्र सूची के अंतरवत आते हैं, इन पर कानूर बनाने का दिखार केबल केंद्र गोगा, नेक्स्ट है, फुशन थर्ड, राज्य सूची के अंतरवत विशे कौन से आते हैं, तो अब राज्य जो है, वो कौन कौन से कानूर बनाने का दिखार रखता है, जिस पर केंद्र अपना हस्तिशेप नहीं कर सकता, तो राज्य जो है, पूलिस, इस्तानिय, व्यापार, ववा जाए, तो जो केंद्र है, उसको ही ध्यान में रखा जाएगा, यानि केंद्र की बात जो है, वही ध्यान में रखी जाएगी, समवर्ती सूची के अंतरवत विशे आते हैं, वन, सिक्षा, मजदूर संग और विवावदी, ठीके, तो याद रपना है कि सिक्षा के ऊपर कें विधान सभा की सदर्ष्य संक्या है, राजिस्तान राज्य में विधान सभा में जो सदर्ष्यों की संक्या है, वो 200 है, नेक्स्ट है, विधान परिश्यत की सदर्ष्यों की संक्या कम से कम होती है, यानि विधान परिश्यत की सदर्ष्यों की संक्या कम से कम कितनी होनी चाह यह केवल विधान सभा है राजशतान में लेकिन और राज्यों में विधान सभा और विधान परिशद नहीं है राज्य शरकार की सक्तियों के कितने अंग हैं राज्य शरकार की सक्तियों के अंग हैं कारेपालिका विधायका और नियाईपालिका तो कारेपालिका के अंतरगत ही इस्थाई कारेपालिका आती है ठीक है लेकिन राज्य शरकार की तीन ही अंग है याद रहना है केवल तीन अ उपर जो कार्य करेंगी कानून जब बनेगा तो उसके उपर कार्य करने वाले जो अधिकारी होंगे वो यहां सामिल होंगे विधायका के अंतरगत कानून बनाने का कार्य होता है और न्यायपालिका जो की इन दोनों के बीच में नेर्णय का कार्य करता है लेकिन न्यायपालि चाहण होता है कानुन बनाने काृंद सॉइ हुएधा का इक पारत का विदायका सतना का नियुक्त आफलो समय काão जाते हैं जो कनून बना है उसे लगव पर करने का काम होता है करय पाव बना हएि नेट्स है Q concern number 10 कारभ फालिका में कौन-कौन आते हैं तो जो कानून को लागू करते हैं उनमें राजेपाल, मुखे मंधरी, मंधरी परिशद और सरकारी अधिकारी जो हमने इस्थाइ कारभ फालिका हमने पहले देखी थी वो ही उसी की अंतर्वत, सरकारी, अधिकारी जो ने वो आते हैं, ठीके, तो वहाँ पर confuse नहीं होना है, जो राज्जे सरकार के तीन ही यंग होते हैं, कारेपालिका, विधायका और नियाएपालिका, ठीके, तो कारेपालिका की अंतररगत कौन-कौन आया, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्री परिशद और सरकारी, अधिकारी, नेक्स्ट है, कुशन 11, विधायका में कौन-कौन आते हैं, अब कानून जिन्हों ने बनाया, तो उसकी अंतरगत आएंगे राज्यपाल, विधान सभा और विधान परिशद, यानि संसद, जैसे की के नियायायले यानि हाई- कौर्ड और अधिनस्ते नियायले कोर्ट होते हम लेकिन कींदर बार करते हैं, यहां जर्वों चिन्यायले की। और विदायका कानून को पास नहीं होता है और विधायका के अंतरगत भी देखा कि जब कानून को बना रहे होते हैं, वहाँ पर भी राजेपाल का एहम रोल होता है, तो राजेपाल जो है, वो कारेपाल और विधायका, इन दोनों की शक्तियों में उसकी भागीदारी होती है, नेक्स्ट है, राजे का समविधानिक मु मुक्या कौन होता है तो तब आंसर आएगा मुख्यमंत्री याद रखना है राज्य का सम्वेधानिक मुख्या राज्यपाल होता है और वास्तुविक मुख्यमंत्री होता है राज्यपाल की निप्ति कौन करता है राज्यपाल की निप्ति करते हैं राष्ट्रपती राष्ट्रपती के प्रशाद परियंत ही राज्यपाल की निप्ति होती है नेक्स्ट है राजयपाल का कारेकाल कितना होता है तो राजयपाल का कारेकाल होता है राश्ट्रपती के प्रशाद परियंत होता है राश्ट्रपती जितने वर्ष चाहता है उतने वर्ष तक राजयपाल जो है उस राजय का राजयपाल रहा सकता है और उम्र जो है वर्ष जो और इस तो यह सरकार के साहयता करने के लिए नियूकत किया जाते कुशिन 18 है राजय पाल बनने के लिए उम्र कितनी होनी चाहिए तो राज़पाल बनने के लिए 35 वर्स होनी चाहिए अगर आपकी उम्र तरीखे की तरयं की सरकारी जो वह जौब नहीं है और आपने 35 वर्ष पूरे कर लिये हैं और आप इस देश के नागरिक हो उस राजे के नागरिक हो तो आप भी राजेपाल पत के लिए निर्वाचित तो हो सकते हो तो राजेपाल बढ़ने के लिए उम्र जो है वो केवल 35 वर्ष होनी चाहिए नेक्स्ट है मुख्यमंत्री के निक्ति कौन करता है देखे राजेपाल की निक्ति जो है वो राश्टपती करते हैं उनके प्रशाद परियमत्य की राजेपाल की निक्ति होती है और राजेपाल जो है वह है उस राजे के मुख्यमंत्री के निक्ति करता है कुशन प्रंटी है मुख्यमंत्री की सला पर मंत्रियों की निप्ति कौन करता है तो मुख्यमंत्री की सला पर मंत्रियों की निप्ति राज्यपाल करते हैं राज्यपाल जो है वो मुख्यमंत्री की निप्ति करते हैं और मुख्यमंत्री की सला पर मंत्रियों की निप्ति करते हैं नेक्स्ट हैं राज्य की आरपालिका सक्तित्यां कि तो दिखिए, राजी की विधायका के जो सत्र होता है, उसको बुलाने का काम और प्रथम सत्र को संभोधित करने का काम कौन करता है, राजेपाल, ठीक है? वो बैठक में अध्यक्षता करता है, लेकिन उस सस्त्र को बोलाने का काम और संभोधित करने का कम, कौन करता है, राजयपाल करता है, नेक्स्ट है, 23 राजय में कोई भी पारत विद्य है, किसकी सुईक्रती के हस्ताक्षर होने के बाद ही कानून बन सकता है, हमने देखा कि का और राजेपाल के अस्ताकषर जो होने चाहिए जब takich कषिद्ध hm विध्यक नेच रहें 24 राजेपाल की स्वीकृती के क्या है तो राजे में आपात कालिन शक्तियां जो है वो है जिनका प्रयोग राजेपाल निर्वाचिक सरकार के स्थान पर राजे में राष्टपती शाषन होने की स्थिति में करता है तो राजेपाल को ये अधिकार होता है कि वह है जब राष्टपती शाषन लग रहा होता ह तो सारे शक्ती है वो राजयPAL के पास आ जाती है, तो राजयPAL किसी से भी, इसकी राय नहीं मांगता है, उसकी पास सक्ती होती है तो वहाँ निड़े लेने के लिए तयार होता है, क्योंकि आपात का लिन, इस्तिती में बैटर बुलाना इतने जल्दी से संभब नहीं हो पाता है, तो राजचरपाल के पास सारी शक्तियां आ जाती है, मंत्री परिशद किसे कहते हैं, इसका आंसर है, कि मुक्य मंत्री और उ चलिए, question 27 है, सरकार के प्रतीक मंत्राले में मंत्री की साहिता के लिए कौन होते हैं, तो हम लोग ने राजच्य के कितने अंग हैं, यह हमने देखा था, तो वहाँ आपको समझ में आया होगा, कि प्रतीक मंत्राले में मंत्री की साहिता के लिए कौन होते हैं, देखिए, कि अंतरगत एक इस्थाई कार्यवालिका भी पड़ी थी, तो ये सभी मंत्रियों की साहता के लिए सरकार द्वारा इनको न्युक्त किया जाता है, चीक है? राजिस्थान में मंत्री परिशद कहां से राज्य का साशन का संचालन करती है, तो कहां से करती है, आपको उस इस्थान का नाम बताना है, देखिए, राजिस्थान में जो मंत्री परिशद हैं, जिसमें मुक्य मंत्री और मंत्री कर्ण सभी आते हैं, तो ये सभी जैपूर मे सच्छिवाले भवन द्वारा राज्य के शाशन का संचालन करते हैं, बुक में दिया हुआ है, सच्छिवाले भवन का बहुत ही सुन्दर चित्र दिया हुआ है, तो ये कहां पर है, जैपूर में, मुख्यमंत्री कौन होता है, तो मैंने आपको मॉनिटर का एक्जामपल दिया था, तो जैसे ग्लास में मॉनिटर होता है, उसी तरीके से राज्य में मुख्यमंत्री होता है, चलिए, विधान सभा में बहुमत वाली पार्टी के गटमंतर करनेता कौन होता है, मुख्यमंत्री विदान सभा में जो पार्टी बहुमत प्राप्त कर लेती है तो उन्हीं में से एक नेता जो है वो चुना जाता है कि हाँ यही हमारी टीम को सम्हालेंगे तो वही मुक्यमंत्री होते हैं क्योंकि उनके साइन के बिना राज्य के लिए कोई भी कारे नहीं आगे बढ़ता है। उसी तरीके से राज्य के मंत्री परिशत का मुक्या हमने देखा कौन होता है। मुक्यमंत्री जो की राज्य का वास्तविक मुक्या होता है। जी के मुख्यमंत्री जो है इनके द्वारा कार्य किये जाते हैं लेकिन राज्यपाल के साइन के बिना वो कार्य आगे नहीं बढ़ता है मुख्यमंत्री और मंत्री परिशत किसके प्रति उत्तरदाई होते हैं तो जो मुख्यमंत्री और मंत्री परिशत जो है वह विधान सभा के प्रति सामुनिक रूप से उत्तरदाई होते हैं अगर ये सबी इकटे मिलकर कोई भी कारे करते हैं क्योंकि इन्हें सामुनिक रूप कर रहे करता है। Next है कुशिण 33 राजिस्तान में विधायका कितनay सदनात्मक हैं? देखिये, वारत में, राजिएं नगल में दूजी सदनात्मक है? राजिशाबल सभा आती है। ने यह ज़ा बया NO-6 विधान सभावी है, लेकिन विधान परिशद नहीं है, इसलिए यहाँ पर एक सदनात्मक विधायका है, चीक है, याद रखना है, इसके अलावा हम देखते हैं कि दूए सदनात्मक जैसे बिहार, महराष्ट, करनाटक, आंदरप्रदेश, यूपी और जमुकसेर, यहाँ पर दूए सदनात्मक विधायका है, यहाँ पर विधान सभावी है और विधान परिशद भी है, लेकिन राजिस्तान में एक सदनात्मक ही विधायका है, चीक है, याद रखना है, राजिस्तान राजी की विधान सभावा के 200 निर्वाचित शेत्र मैंसे, हमने देखा था कि रा अनसुची जाती के लिए और 25 शेत्र जो है वो अनसुची जनजाती के लिए हैं ठीक है तो जो सीटो का आवंटन है अनसुची जनजाती के लिए 34 है और अनसुची जनजाती के लिए 25 है तो यह इनके लिए निर्वाचन शेत्र के मतदाता द्वारा जैसे एक निर्वाचन शेत्र है वहां के जो मतदाता है वोट यानि वोट देते हैं और उनके द्वारा अपना प्यतिनिधी चुनते हैं वही विधायक कहलाता है वही MLA कहलाता है जो की विधान सभा में या विधान परिशत में उसी तरीके से विधायक बनने के लिए 25 वर्ष का होना जरूरी है, मुख्यमंत्री बनने के लिए 25 वर्ष का होना जरूरी है, प्रधान मंत्री बनने के लिए 25 वर्ष का होना जरूरी है, ठीक है, यह सभी याद रखिएगा विधान मंडल में प्रथम और दृत्तिय सदन कौन सा होता है विधान मंडल जिसके अंदर विधान सभा भी आएगी और विधान परिशत भी आएगी तो इसमें प्रथम और दृत्तिय सदन कौन सा होता है तो देखिए विधान सभा जो की प्रतम सदन है और यह अस्थाई है क्योंकि यह कभी भी भंग हो सकती है ठीक है नेक्स्ट है विधान परिशत यह दूसरा सदन है और जो की इस्थाई है यह कभी भी भंग नहीं होता है तो याद रखना है विदान Sवा पहला सदन है जो की अस्थाई होता है और विदान परिश्थ दूसरा सदन है इसी तरीके से जब हम Central का पढ़ेंगे केंद्र का पढ़ेंगे तो वहां पर देखेंगे कि लोक सबा प्रिथम सदन कहलाती है जो कि अस्थाई होता है और राज्य सबा रित्य सदन होता है जो कि इस्थाई होता है ठीक है तो देखिए एक चीज़ आप विल्कुल दिमाग में रहें राज्य सरकार जिस तरीके से कार्य करती है उसी तरीके से केंद्र सरकार करती है तो जिस तरीके से राज्य सरकार का ढाचा होता है एक कारेपाल का होती है विधाय का होती है और नियाइपाल का होती है इसलिए कह रही हूं कि यहां पर समझते चलिए विधान सभा की व वो वर्ष में तीन बार होती है, वर्ष में तीन बार होती है, विधान सभा की कारिवाई का संचालन कौन करता है, तो विधान सभा में कारिवाई का संचालन जो है, वो विधान सभा का अध्यक्ष करता है, जिस तरीके से लोग सभा में कारिवाई का संचालन जो है, वो लोग राज्य सरकार की धन संबंदी कार्यों पर किसका नियंत्रण होता है क्योंकि जब बजट बनता है तब सभी मंत्रियों की सहमती उसमें शामिल होती है राज्य में बजट कौन प्रस्तावित करती है तो अगर आव इस्वास प्रस्ताव वो आता है विद्दान सभा में तो उस वक्त मंत्रियों काता है उसके बाद है विधान सभा में सत्र की बैठक कौन करता है और सत्र कौन बुलाता है देखिए दो बातें यहां पूची गई है एक तो सत्र की बैठक जो है वो लोग सभाई स्पीकर की तरह विधान सभा अद्यक्ष करते हैं विधान सभा में लेकिन इनको बुलाने का काम कौ निरुवत हो जाते हैं, यानि कि उनका रिटायर्मेंट हो जाता है, तो विधान परिश्यद के लगभग एक तिहाई सदस्य जो है वो हर दू वर्ष में निरुवत हो जाते हैं, नेस्ट है राजशेय की सब्से बड़ी अधालत तो होती है 16 केंदर में सबसे बड़ा supreme court होता है उसी तरीके से राज्य में सबसे बड़ा होता है high court उचे नयायाले राजिस्थान का उचिन यायले जोदपूर में है इसकी एक पीठ या साखा कहा है तो जो हाई कोट है राजिस्थान का वो जोदपूर में है लेकिन इसकी जो एक साखा है जो एक पीठ है वो है जैपूर में भी है तो यहां हमारे ये चेप्टर जो है वो कम्पीड होता है आय तो यह चप्टर भी आपके लिए important रहेगा, चलिए, question 1 है, किस अनुचीद में 6-14 वर्स की आई वाले बालक बाले काओं को निशुल्क और अनिवाले सिक्षा का प्राग्धान है, तो यह है संविधान की अनुचीद 21 के बाद एक नया अनुचीद जोड़ा, अनुचीद 21 त तो उसके तहत हमें यह है, बिलता है कि 6-14 वर्स की आई वाले बालक बाले काओं को निशुल्क और अनिवाले सिक्षा प्राग्धान की जाएगी, और इसी 86 संविधान संसुदन 2002 के तहत जोड़ा गया है, यह भी आपको याद रखना है, और यह एक्जाम में आया हुआ कि याद रखना है, पस्तूरवार गांधी वालिका आवाश्य के विध्यार है, स्वामी विवेखानंद राज की मॉडल स्कूल, जो आपको अपने शेत्र में भी देखने को मिलेंगी, जैसे 12 तक की कख्षाएं यहां कराई जाती है, शार्दा वालिका चात्रवार जो की 9 स के लिए चलाई गई है, और यह सरकार में क्यों चलाई है, जहां पर एडुकेशन की दिन्हां कमी दिखाई दी, Q3. सफ्कार आतिक उसे कमजोर परिवारों के लिए किस प्रणाली से सस्की डरेगेघू चीनी आदी खाते misma लोक नकतर ब्रवारे है. Q4. आंगनवाली के इंदर पकितने वर्स्तव के बच्चों के लिए पूरक पोशाहार उक रवाया जारा है तो देखिए हमें याद नहीं रहता है कि आंग अरणवाणी के पर कितने रष्ष में बश्चन पने सते हीsama किया कम है तो इसका आंसर है इसका अंसर है तीन से छेत बश बशके बच्चों के लिए ठीक है तो इस योजना का नाम है मुख्यमंत्री निशुल्क दवाव जाच योजना मुख्यमंत्री निशुल्क दवाव जाच योजना देखिए आंसर जो है वो आपको बहुत एजी लग रहे हैं यहांपन लेकिन जब यह आ जाते हैं उप्शन के साथ तब हम कन्फ्यूज हो जाते हैं क्योंकि एग्जामिनर जो है आपको क्या करना है वो सोचन का आंसर ही व्याद रखना है जिसके कोई भी आचाहे है नहीं तो इस नान सर आता है तो मुक्य मंत्री निशुल्ग दवा और जांच यूजना इसके तहट रोग्न को निशुल्ग दवाई उप्लब्द करवाई जा रही है राजस्तान में किसी योजना के तहत माता वा शिशुमों को स्वास्त एय प्रदान की जा रही है. तो माता और शिशुमों के लिए जो सेवाये और जन्री वा है जन्री वा शिशुमों सुरक्षा. तो बहुत ही इजीवे में याद रख सकते हैं. नेक्स्ट है कुशिन 7 ग्रामिन परिवारों में आवास के लिए सरकार द्वारा बनाई गई यूजना है कौन सी हैं तो यह है मुख्यमंत्री आवास यूजना हम आईरें न्यूस पेपर में भी ये पढ़ते हैं तो यह ग्रामिन परिवारों के लिए हैं इंद्रा आवास question 8 है शहरी परिवारों में आवास के लिए सकार द्वरा बनाई गए यूजना कौन सी है तो इसका right answer होगा मुख्यमंतरी जन आवास यूजना देखिए अब confusion कैसा होता है जब हमने ग्रामीर परिवारों में आवास के लिए सकार द्वरा बनाई गए यूजना देखी थी तो वहाँ पर आंसर क्या था तो वहाँ पर आंसर था मुख्यमंत्री आवास यूजना और इंद्रा आवास यूजना जब हमने शहरी परिवारों की बात की तो वहाँ है मुख्यमंत्री जन आवास यूजना तो किनी एक को आप याद रख लेंगे तो दूसरा जो ह आकुशल श्रमिक हैं, जो कुशल नहीं है, उन्हें रोजगार की मांग के लिए किसी यूजना के तहत ये पूरा किया जा रहा है, तो सरकार महातमा गांधी राष्ट्री ग्रामील रोजगार गारंटी अधनी, इसके तहत जो भी ग्रामील शेत्रों में पंचीक्रत आकुशल इनको रोजगार की मांग पुरा करवा रही है, जिसे हम डरेगा भी कहते हैं, तेहों? याद रखेगा, महात्मा गांधी नरेगा यूजना भी गते ये के तो सरकार गारंटी देती है कि Señor ang गारंटी देती है, कि ग्रामील शेत्रों में एक्कास दिन पंचार रोजगार गार तो याद नहीं रख पाएंगे, याद रखना है 150 days Q11 है, मात्मा गंदी न रेगा कि अंतरगत यदी रोजगार उपनत ना हो पाए तो कितने दिनों में विरुजगारी पत्ता दिया जाएगा अब संक्या अधिक होने की वज़े से किसी कारण वस नहीं दे पा रही है उसक्त सरकार उन विरुजगारों को तो उसके लिए सरकार देगी विरुजगारी पत्ता तो वह है 15 दिनों में ही विरुजगारी पत्ता उनको प्रोवाइट करा दिया जाएगा किसे बनाकर परिवार के सदस्यों का नामंकर किया जाता है अब कहीं को तो इसका आंसर शायद नहीं भी पता होगा और बहुत इसका आंसर जानते भी होंगे कि जो भामाशाय यूजना चली है, भामाशाय कार्ड, तो वहाँ पर पईवार का मुख्या है, वो किसे बनाया गया है, तो इसना आंसर है, पईवार का मुख्या जो है, वो महला वो बनाया गया है, जो भी महला है, उसे ही हेड बनाया गया है, नेक्स्ट है, कुश्चिन 13, कंप्योटर सिक्षा प्रदान करने के लिए कौन सा अभियान चलाया जा रहा है, तो यह अभियान है, डिजिटर इंडिया, तो यादर किएगा, डिजिटर इंडिया, कुश्चिन 14 है, राजिस्थान में और राश्ट्री इसतर पर सूचना का उसके बाद है, कुश्चिन 15, राजिस्थान लोग सेवाओं की गारंटी अधिनियम 2011 क्या है, तो इसका आंसर है, इस अधिनियम के द्वारा, 18 सरकारी विभागों के 53 विश्यों की 153 सेवाओं को सामिल किया गया है, जैसे की उर्जा है, पुलिस है, चिकिस्सा है, याताया खादा, पूर्ती, सारजनिक, निर्मार, विभाग, किसके अंतरवेत, राजिस्थान लोग सेवा की गारंटी अधिनियम 2011 के अंतरगरते है, तो देखिए, कि क्लास जो है, वो आपकी 7th क्लास चल रही है, लेकिन कुश्चिन जो है, वो इंप्रोटेंट है, क्योंकि एक्ज समस्याओं का निवारण किया जा सकी, next है question number 17, नियूंतम जीवन इस्तर से क्या थातर है, नियूंतम जीवन इस्तर का अर्थ है, जिसमें रोटी, कपड़ा, मकान, सिक्षा, चिकिस्था, वनुरंजन, आधि अविशक्ताओं का वह नियूंतन इस्तर, जो एक विक्ति के साम समाने जीवन के लिए हो सकती है, उतनी तो मनुष्य को मिले, तो यही है नियूंतम जीवन इस्तर, रोटी, अपड़ा, मकान, सिक्षा, जिकिस्था, वनुरंजन, आधि आवशक्ताओं का वह नियूंतन इस्तर, जो एक व्यक्ति के सामाने जीवन के लिए जरूरी है, next है question question 18, एक कल्यानकारी राच्य कौन सा होगा, तो आंसर है, वह सरकार, जो नागरिकों को नियूंतन जीवनिस्तर की सभी सुविनाय, रोजकार, सामाजिक सुरक्षाई, उपलप्त करनवाने के लिए कारे करती है, तो वही एक राच्य कैसा है, कल्यानकारी राच्य है, तो यहा याद नहीं होता है, तो टेस्ट की वजए से आप उन्हें अच्छे से याद कर पाओगे, और आपी बहुत अची वीजन होगी, चलिए, स्टार्ट करते हैं, लोगतंतर का 4 इस्तंब कौन सा है, लोगतंतर का 4 इस्तंब कौन सा है, तो इसका आंसर है, मीडिया या प्रेस, लोगतंतर का 4 इस्तंब माना जाता है, कुश्यन नंबर 2, मीडिया किस अंग्रेजी सब्द से बना है, देखिए, कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि हमें अक्सर चीज़ें ऐसी मिलती हैं, कि मीडिया किस भासा से बना है, तो हम वहां देखते हैं, कि लेटिन भा करते हैं, तो हो क्या होता है, एक माध्यम होता है, कुश्यन 3 है, मीडिया किसे कहते हैं, तो मीडिया का अर्थ होता है, माध्यम, विचारों, सूचनाओं की आधान प्रदान की प्रणाली को मीडिया कहते हैं, जहां हम अपने विचारों को, सूचनाओं को आधान प्रदान क करते हैं एक दूसरे तब पहुंचाते हैं तो यह माध्यम हो सकता है रेडियो दूर्दर्शन समाचार पत्र टेलीफोन या कम्प्यूटर ठीक है याद रखिएगा उसके बाद हमने मीडिया को चाना मास मीडिया क्या होता है तो तोड़ा सा ही फर्क होता है अकवार रेडियो समू है वहां तक अपनी बात पहुंचाई जा सके तो थोड़ा सा ही अंतर है मीडिया और मास मीडिया में नेक्स्ट है कुश्यन नमबर 5 सवच्छ भारत अभ्यान की सुरुआत कब होई थी कुश्यन बहुत ईजी लग रहा है लेकिन फिर भी नहीं पता होगा बहुत सारे सवच्छ भारत अभ्यान की सुरुआत कब होई थी तो एक चीज तो याद रखनी है कि महात्मा गंदी के जन्म दिवस पर ही सवच्छ भारत अभ्यान की सुरुआत होई थी बस आपको सन याद रखनी है 2014 दो अक्टूबर 2014 को गंदी जयनती पर सवच्छ भारत अभ्यान की यह चेप्टर जो है, वो किवल समझ पर आधारित था, जो कि हम बहुत सारी चीज़ों को पहले समझ भी जोके हैं, तो यहाँ पर इतना ज्यादा कुशन नहीं निकले हैं, किवल 5 ही निकले हैं, जो कि आपके एक्जाम के लिए जरूरी थे, मिलते हैं, नेक्स्ट क्लास में, क झाल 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